Ghar Sansar channel से मैं Vimal Bhavsar आपके लिए लेके आया हूँ paneer bhurji की ढाबा स्टाइल या रेस्टोरेंट स्टाइल सब्जी। आइए इसे कैसे बनाते हैं। यहाँ पे हमने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें दो तीन चम्मच हमने ऑयल डाला है, उसमें जीरा तड़का है। उसके बाद हम दो तीन प्याज, बड़े प्याज हमने काटे हैं, इनको हम ब्राउन होने तक पकाएंगे। ब्राउन होने के बाद हमने तीन चार हरी मिर्ची काट के इसमें डाली है। उसके बाद हम डालेंगे दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और उसको हम वापस एक से दो मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे दो तीन लाल टमाटर जो हमने काट रखे हैं, बारीक बारीक काटे हैं, उनको हमने पीसा नहीं है यहाँ पे ग्रेवी को, और अच्छे तरह से इसको पकाएंगे। पकाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला, धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच, आधी चम्मच हल्दी डालेंगे और यहाँ पे हमने डाली कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच और आधी चम्मच हमने डाली है सिंपल तेज़ वाली लाल मिर्ची। और इसको हम हिलाएंगे। पानी डालकर हमें बिल्कुल नहीं पकाना है ग्रेवी को। पानी डालने से प्याज और टमाटर अलग-अलग हो जाते हैं, इसलिए हम यहाँ पे पानी का प्रयोग नहीं करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे। तेल डालने के बाद दो तीन चम्मच हम इसमें डालेंगे बेसन। बेसन डालने से ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है, एकदम पतली ग्रेवी नहीं बनती है इसमें बेसन डालने से। इसको दो से तीन मिनट हम वापस पकाएंगे। अब ग्रेवी पकने के बाद हम डालेंगे इसमें एक से डेढ़ चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालेंगे। वापस इसको चलाएंगे। पूरी भूनने के बाद अब इसमें डालेंगे आधा कप पानी और इसको एक साथ करेंगे हम ग्रेवी को अच्छे से पकाएंगे। दो से तीन मिनट में हमारी ग्रेवी पक के तैयार हो जाती है। ये देखिए हमारी ग्रेवी तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हल्का सा हाथ से क्रश करके हम इसमें डालेंगे। अब हम यहाँ पे पनीर लिया है। पनीर हम ग्राइंड नहीं करेंगे, हाथों से इसको बारीक बारीक काटेंगे। आपकी इच्छा हो तो आप इसको पनीर को ग्राइंड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े किए हैं हाथ से। इस प्रकार हम सारे पनीर के टुकड़े हम क्रश कर लेंगे। ग्रेवी हमारी पक चुकी है। अब हम इसको ग्रेवी में डालेंगे पनीर को, और पनीर डालने के बाद हमें ज़्यादा नहीं पकाना है। अगर आपको paneer bhurji की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और Vimal Bhavsar का चैनल आप ज़रूर देखें और ज़रूर ये ट्राई करें सब्ज़ी, और कैसी बनी आप मुझे बताइएगा। Thank you.